हेलो स्टूडेंट्स, o level के practical क्लास की सीरीज़ में आईओटी से रिलेटेड ये दूसरा क्लास है और इस practical क्लास की सीरीज़ में हम जितने भी प्रीवियस क्वेश्चंस जो आपके practical exam में पूछे गए हैं हम उन्हीं को सॉल्व कर रहे हैं और साथ में हम उन वाइवा क्वेश्चंस को भी कवर कर रहे हैं जो आपके practical exam में आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो के भी practical क्वेश्चन को सॉल्व कर लेते हैं। इस वीडियो में हम इस क्वेश्चन को सॉल्व करने वाले हैं जो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और कई बार एग्जाम में आपके रिपीट भी हुआ है। इसमें आपको एक एलडीआर सेंसर का यूज़ करना है एलईडी के साथ, ठीक है। और यहाँ पे आपका जो क्वेश्चन है उसमें आर्डुइनो बोर्ड भी यूज़ करना है आपको, ठीक है। तो एक एलडीआर सेंसर और एक एलईडी को यूज़ करना है आर्डुइनो बोर्ड के साथ। और इसमें क्वेश्चन में आगे ये भी कहा है कि जब भी कभी भी पर्याप्त लाइट एलडीआर सेंसर पर गिरेगी या पड़ेगी तो एलईडी क्या होगा, वो ऑफ रहेगा, ठीक है। और जब अंधेरा होगा एलडीआर के आसपास, ठीक है, तो एलईडी क्या होगा, वो ऑन हो जाएगा। तो सिंपल सा क्वेश्चन है, जब भी अंधेरा होगा तो एलईडी को ऑन रखना है, ठीक है, और जब भी लाइट रहेगी या उजाला रहेगा तो एलईडी ऑफ की ऑफ हो जाएगी। समझ में आया? एक ये क्वेश्चन आपका बनता है एलडीआर सेंसर से और एक ये वाला क्वेश्चन बनेगा आपका एलडीआर सेंसर से। इसमें क्या कह रहा है देखिए, आपको एक प्रोग्राम लिखना है जिसमें एलडीआर सेंसर का यूज़ हुआ हो और आपको डिस्प्ले करना है उसकी वैल्यूज़ को, ठीक है, रीड करके। सिर्फ आपको सीरियल मॉनिटर पर उसका जो रीडिंग है उसको दिखाना है, वो भी दो-दो सेकंड के अंतराल पर आपको दिखाना है। तो ज़्यादा कुछ नहीं करना है, हम इसमें भी रीडिंग ही लेंगे, बस उस रीडिंग को एलईडी को ऑन ऑफ करने में यूज़ करेंगे। और यहाँ पे भी हमको रीडिंग ही लेना है एलडीआर सेंसर से, लेकिन उसको एलईडी को ऑन ऑफ करने के लिए यूज़ नहीं करना है, उसको सिर्फ सीरियल मॉनिटर पे प्रिंट कर देना है, ठीक है। तो ये दोनों इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं, इन दोनों क्वेश्चन को हम इस वीडियो में सीखेंगे, ठीक है। चलिए देखते हैं इसको कैसे करना है। यहाँ पे मैंने एक आर्डुइनो बोर्ड लिया हुआ है। अब हमको एक एलडीआर सेंसर चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे प्लस पे मैं क्लिक करता हूँ, यहाँ पे मुझे एक सेंसर मिल गया, ठीक है। अब ये जो एलडीआर सेंसर है ये चार पिन वाला सेंसर है, इसमें वीसीसी पिन है, जीएनडी पिन है, डिजिटल आउटपुट पिन और एनालॉग आउटपुट पिन, ठीक है। फिर आपको एक एलईडी भी चाहिए होगा, प्लस पे क्लिक करिए, एलईडी सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। एलईडी में दो टर्मिनल होते हैं, एनोड और कैथोड। एनोड पिन जो होता है उसको हम पॉजिटिव मानते हैं, तो आपको इसको कनेक्ट कर लेना है किसी पॉजिटिव से। मैंने इसको बारह नंबर से कनेक्ट कर लिया, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, जो कैथोड है उसको नेगेटिव मानते हैं, इसको आपको जीएनडी पिन से कनेक्ट करना है, ठीक है।
एलडीआर सेंसर का जो वीसीसी पिन है वो वोल्टेज कॉमन कलेक्टर, इसको आपको पावर देने के लिए यूज़ करना होता है। तो मैं यहाँ पे इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ पाँच वोल्ट के पिन से, ठीक है। जीएनडी जो पिन है इसको मैं जीएनडी वाले पिन से कनेक्ट कर दे रहा हूँ, ठीक है। और ये जो एनालॉग आउटपुट पिन है इसको किसी भी एनालॉग पिन से आपको कनेक्ट करना है। मान लेते हैं मैंने ए फाइव से उसको कनेक्ट किया है, ठीक है। सर्किट आपने अच्छे से समझ लिया। अब हम यहाँ पे सबसे पहले आर्डुइनो में हमारे पास दो फंक्शन होते हैं, सेटअप फंक्शन और लूप फंक्शन। सेटअप फंक्शन में वो कोड लिखते हैं जो हमको एक बार रन करना होता है। जितने भी पिन सेट करने के काम होते हैं वो हम एक ही बार करते हैं, इस वजह से उनको सेटअप में लिखते हैं। यहाँ पे लिखिए पिन मोड। एलईडी का जो पिन है वो बारह नंबर से कनेक्ट है, एनोड वाला, तो आपको अब लिखना है पिन नंबर बारह। आउटपुट के रूप में सेट होगा क्योंकि हमको यहाँ से एलईडी को पावर देने के लिए यूज़ करना होता है। फिर पिन मोड, एलडीआर का जो आउटपुट पिन है वो ए फाइव से कनेक्ट है, तो यहाँ पे लिखना है ए फाइव। और यहाँ पे ऐसे आपको इनपुट यूज़ करना है क्योंकि वो सेंसर है, ठीक है। तो सेंसर हमें डाटा भेजते हैं बोर्ड की तरफ, तो इस वजह से पिन पे हमारा डाटा आएगा, तो हमको उसको इनपुट में सेट करना है। सीरियल मॉनिटर भी यहाँ पे मैं स्टार्ट कर लेता हूँ, तो सीरियल डॉट बिगिन, और आपको बॉड रेट यूज़ करना है छियानवे सौ। बॉड रेट मतलब कितने कैरेक्टर्स आपके प्रति सेकंड ट्रांसफ़र होंगे उस मॉनिटर पे, ठीक है। ये आउटपुट विंडो की तरह काम करता है, तो इसको भी आपको ऑन कर लेना है। फिर ये काम हमको एक ही बार करना होता है, तो हम इसको सेटअप में लिखे हैं। अब हमको रीडिंग लेना है बार बार और एलईडी को ऑन ऑफ करना है बार बार, तो उस कोड को हम लूप के अंदर लिखेंगे। सबसे पहले हमको रीडिंग लेना है एलडीआर से, और एलडीआर का जो आउटपुट होता है उसको भी समझ लीजिए। पहले एनालॉग पिन पे कनेक्ट किया है, तो ये जो ए फाइव की जो रीडिंग है, ये रीडिंग हमको मिलेगा वोल्टेज में, ये याद रखिएगा, ठीक है, क्योंकि एनालॉग डेटा ये आउटपुट देगा ना, एनालॉग आउटपुट हमने यूज़ किया ना, तो ये आउटपुट में देगा वोल्टेज के रूप में। और ए फाइव पिन से जब हम रीडिंग लेंगे तो हम यूज़ करेंगे एनालॉग रीड फंक्शन, ठीक है। एनालॉग रीड फंक्शन से हम एनालॉग पिन से रीडिंग लेंगे, और ये फंक्शन करेगा क्या, जो वोल्टेज में हमको इनपुट मिला है उसको डिजिटल में कन्वर्ट कर देगा जीरो से एक हज़ार तेईस के बीच में, ये याद रखिएगा। एनालॉग रीड फंक्शन वोल्टेज में आए हुए इनपुट को जीरो से एक हज़ार तेईस के वैल्यूज़ में कन्वर्ट कर देता है, और ये कन्वर्जन एडीसी करता है, एनालॉग डिजिटल कन्वर्टर, ठीक है। तो एडीसी ने क्या किया, सेंसर से जो वोल्टेज आया उसको हमारे लिए जीरो से एक हज़ार तेईस में कन्वर्ट कर दिया। तो हमको जो इस पिन पर वैल्यू मिलेगा वो जीरो से एक हज़ार तेईस के बीच का होगा, ठीक है। पिन पे जो रीडिंग है वो जीरो से एक हज़ार तेईस में मिल रहा है, यानी इंटीजर में मिल रहा है, तो ये डाटा हम इंटीजर वेरिएबल में रखेंगे, ठीक है। यहाँ पे एक वेरिएबल बना लीजिए इंटीजर, और उसका वेरिएबल का नाम लिख देते हैं एलडीआर।
और इसमें वैल्यू आएगा कहाँ से, उस पिन नंबर से। पिन की रीडिंग लेने के लिए एनालॉग रीड और पिन नंबर रख दीजिए ए फाइव। इतना समझ में आया? ए फाइव वाले पिन से हम एनालॉग टाइप की रीडिंग ले रहे हैं, तो हमको यहाँ पे तो मिलेगा वोल्टेज में, लेकिन ये फंक्शन फिर उसको वोल्टेज वाली वैल्यू को कन्वर्ट कर देगा और इंटीजर में स्टोर करेगा, जो कि जीरो से एक हज़ार तेईस के वैल्यूज़ में होगा, ठीक है। अब हम इस वैल्यू को जो कि एल डी आर में है उसको हम पहले स्क्रीन पे प्रिंट कर लेते हैं, ठीक है। प्रिंट एल एन, प्रिंट और प्रिंट एल एन में अंतर होता है। अगर आप प्रिंट लिखेंगे तो लाइन चेंज नहीं होगा, और अगर आप प्रिंट एल एन लिखते हैं तो लाइन चेंज हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे लाइन चेंज वाला यूज़ कर रहा हूँ। यहाँ पे लिख देता हूँ वेरिएबल का नाम एल डी आर, क्योंकि डाटा हमारा एल डी आर के अंदर ही है, तो एल डी आर की जो भी वैल्यू होगी वो स्क्रीन पे यहाँ प्रिंट हो जाएगी। अभी हम सिर्फ इतना करके आउटपुट दिखाते हैं, ठीक है। रन के बटन पे क्लिक करना है और यहाँ पे जो आप देखिए आउटपुट देख पा रहे हैं वो ढाई सौ ढाई सौ प्रिंट हो रहा है, जबकि इस सेंसर का जो डाटा है वो इल्यूमिनेशन जो लक्स यूनिट में है वो अभी पाँच सौ है। पाँच सौ लक्स का मतलब क्या होता है इसको भी समझा देता हूँ। देखिए, जो भी लाइट की इंटेंसिटी होती है, तीव्रता होती है, उसको हम लक्स में मेज़र करते हैं। जैसे किलोग्राम होता है वजन मापने के लिए, ग्राम होता है वजन मापने के लिए, ऐसे लाइट की जो इंटेंसिटी होती है वो हम लक्स में मापते हैं। तो ये जो पचास लक्स है ये एक फैमिली के लिविंग रूम के प्रकाश के बराबर है, ठीक है। ऐसे ही जो तीन सौ से पाँच सौ लक्स होता है ये आपके सनराइज़ या सनसेट के लिए होता है, यानी कितना उजाला सनराइज़ के समय या सनसेट के समय होता है वो तीन सौ से पाँच सौ लक्स के बराबर होता है। ऐसे ही हज़ार लक्स के बराबर आपका एक टाइपिकल टीवी स्टूडियो लाइटिंग होता है, और जो डायरेक्ट सनलाइट होता है वो बत्तीस हज़ार से एक लाख तीस हज़ार लक्स के रेंज में होता है। और अगर एकदम अंधेरा होगा, ठीक है, तो आपको यहाँ पे इन सभी वैल्यूज़ को समझना है, ठीक है, अंधेरे के केस में। तो ये यूनिट होते हैं जो आपके लाइट की इंटेंसिटी को दर्शाते हैं, कितना प्रकाश है वो बताते हैं, ठीक है। तो आप अंदाज़ा लगाइए कि पाँच सौ लक्स का मतलब इस समय सनराइज़ या सनसेट जैसा उजाला है। तो इसका वैल्यू हमको क्या मिल रहा है, ढाई सौ, जो कि जीरो से एक हज़ार तेईस में कन्वर्ट होके मिल रहा है। अगर मैं इसको सौ के आसपास कर दूं तो देखिए इसका जो वैल्यू है वो पाँच सौ ग्यारह हो गया। अब इसको ध्यान से समझिए कि एल डी आर काम कैसे करता है। लाइट डिपेंडेंट रेसिस्टर एक प्रतिरोध ही है जो प्रकाश के पड़ने पर बदलता है। जितना ज़्यादा लाइट रहेगा उतना ही कम प्रतिरोध रहेगा। समझ पा रहे हैं? तो आप इसको ऐसे समझ सकते हैं कि ये वन बाई आर होता है। लाइट ज़्यादा होगा तो प्रतिरोध कम हो जाएगा, ठीक है, समझ पा रहे हैं। यहाँ पे मैं डिले लगा देता हूँ और डिले मैं सेट कर देता हूँ दो सौ।
मिली सेकेंड, ये मिली सेकेंड में वैल्यू होता है। अब रन करिए इसको, ठीक है। तो ढाई ढाई सौ यहाँ पे आ रहा है वैल्यू, और यहाँ पे जो लाइट है वो लगभग आपका एक हज़ार लक्स के बराबर है, ठीक है। तो एक हज़ार लक्स का मतलब ये आपका एक स्टूडियो के लाइटिंग के जितना उजाला है। तो स्टूडियो के लाइटिंग के जितना वो जब उजाला होता है तो इसकी वैल्यू हमको 169 मिलता है। ऐसे ही अगर आपका एक लिविंग रूम जितना रहेगा, देखिए लिविंग रूम का कितना होता है, लिविंग रूम का होता है 50 लक्स। तो जब इसका वैल्यू 50 लक्स होगा तो हमको सेंसर से जो डाटा मिलेगा वो कन्वर्ट होके मिलेगा 632। ये लिविंग रूम जितना प्रकाश हो गया, ठीक है। तो हम इसी के हिसाब से वैल्यूज़ को अपने सेट करेंगे। तो दूसरा क्वेश्चन तो आपका सॉल्व ही हो गया ये वाला, जिसमें आपको सिर्फ मॉनिटर पे प्रिंट करना था दो दो सेकंड के अंतराल पे। तो यहाँ पे आप 2000 लिख दीजिए और ये जो एलईडी वाला लाइन है इसको आप हटा दीजिएगा, जो 12 नंबर पे एलईडी कनेक्ट उसको हटा दीजिएगा, बस आपका कंप्लीट हो जाएगा दूसरा वाला। अब हम क्या करते हैं, लाइट वाला एलईडी वाला क्वेश्चन देखते हैं। अगर लाइट कम हो जाती है तो वैल्यू हमको ज़्यादा मिलता है, तो जो वैल्यू हमको मिल रहा है वो अगर ज़्यादा है तो मतलब लाइट कम है, ठीक है। हम यहाँ क्या करते हैं, इफ़, इफ मतलब यदि एलडीआर की जो वैल्यू है वो अगर ज़्यादा है 400 से तो मतलब लाइट क्या है, कम है, और लाइट कम रहेगा तो हम एलईडी को जो 12 नंबर पे कनेक्ट है उसको ऑन करेंगे, ठीक है। अन्यथा हम उस एलईडी को ऑफ रखेंगे, ठीक है। जो 12 नंबर पे कनेक्ट है उसको हम ऑफ रखेंगे। कोड को फिर से रन करिए, लाइट जैसे ही कम होगी आपका एलईडी ऑन हो जाएगा, लाइट जैसे ही बढ़ेगी आपका एलईडी ऑफ हो जाएगा, ठीक है। तो समझ पा रहे हैं आप कोड। इस चार्ट को ध्यान से देखिए। अगर आप एक लिविंग रूम का जो लाइट होता है, प्रकाश जो होता है लिविंग रूम में, वो 50 लक्स के आसपास होता है, ठीक है। तो लिविंग रूम का अगर हम सेट करेंगे 50 लक्स के आसपास तो हमारे पास क्या होगा, लाइट वो जल जाएगी, यानी थोड़ा अंधेरा रहेगा तो लाइट क्या होगा, जल जाएगा। लेकिन हम उसी लाइट को अगर एक डायरेक्ट सनलाइट में रख दें या एक सनसेट के टाइम पे रख दें जो 500 लक्स के आसपास होता है, तो 500 लक्स के आसपास अगर हम सेट कर देंगे तो देखिए सनसेट रहेगा, थोड़ा उजाला रहेगा, तो लाइट आपका क्या रहेगा, बुझा रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे लिखा हुआ है ये लक्स के जो वैल्यूज़ हैं, तो आप यहाँ से वैल्यूज़ को भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद है आपको ये क्वेश्चन अच्छे से समझ में आया। इस वीडियो में बस इतना ही, अगले वीडियो का वेट करिए, तब तक के लिए धन्यवाद।